सब्सक्राइब कीजिए खेती की पाठशाला यूट्यूब चैनल को तथा उसके पास
घंटी को आप करिए प्रेस खेती से संबंधित वीडियो के सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए।
धान की फसल भारत में प्रमुख फसल में से एक है। धान की फसल में जो एक सबसे ज़्यादा खतरनाक बीमारी लगती है वो होता है ब्लास्ट। ब्लास्ट की बात हम जैसे ही करते हैं तो मन में ध्यान आता है कि पत्ती में दाग लगना, और जैसे ही पत्ती में दाग दाग लगते हैं उसको हम लोग ब्लास्ट बोलते हैं। लेकिन मैं आज आपको बता दूं जो ये ब्लास्ट होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं और ये धान के कई स्टेज में लगते हैं, जिसमें से सबसे पहला होता है पत्ती वाला ब्लास्ट, जो कि रोपाई के लगभग एक डेढ़ महीने में हमको दिखाई देता है, जिसमें पत्ते में धब्बे लग जाते हैं। दूसरा होता है नोड ब्लास्ट। ये जो है जो धान के जो पौधे रहते हैं उसमें जो गांठ रहती है वहाँ पे लगते हैं, वो गांठ पे लगते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग नोड ब्लास्ट। तीसरा होता है कॉलर ब्लास्ट। कॉलर ब्लास्ट जो है, जो लास्ट पत्ती रहती है, जैसे बालियां निकलने के बाद जो लास्ट पत्ती रहती है वहाँ पे कॉलर पे ये वाला ब्लास्ट लगते हैं। और चौथा होता है गर्दन ब्लास्ट या फिर पेनिकल ब्लास्ट जिसको हम लोग बोल सकते हैं। इसमें क्या होता है कि जहाँ पर बालियाँ निकलती हैं तो बालियाँ से जहाँ पर धान बनना शुरू होता है तो जस्ट वहाँ नीचे ये ब्लास्ट लग जाते हैं। उससे होता यह है कि जो पौधे जितने भी भोजन जो धान को भेजता है तो वो वो जो भोजन को वो जो फंगस रहते हैं वो लोग उसको खींच लेते हैं, वो लोग खाते हैं, जिससे ऊपर साइड वो पहुंचता नहीं है और वो बालियां पूरी तरीके से मर जाती हैं। होता यह है कि धान आधा पका होता है या फिर कई बार पूरी की पूरी बालियां सूखी हो जाती हैं और जिससे किसानों को उपज में बहुत ज़्यादा घाटा उठाना पड़ता है। या फिर जैसे पक भी जाते हैं तो उस अवस्था में धान की कटाई के समय ये बालियां टूट टूट के गिरने लगते हैं। तो इस तरीके से इसमें चार ब्लास्ट धान में लगता है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि जो धान के ब्लास्ट हैं इनके लिए हम लोग ऐसे कौन से दवा का स्प्रे करें। और ये वाला जो ब्लास्ट है लगभग बहत्तर घंटे में इसके असर देखने को मिलता है। और अगर हम लोग इसका जल्दी जल्दी अगर हम लोग इसको कंट्रोल नहीं करते हैं तो इसको फिर कंट्रोल करना हमारे बस की बात नहीं होती है। पत्ते वाले ब्लास्ट को तो फिर भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन गर्दन ब्लास्ट हुआ ये बहुत ही ख़तरनाक होता है। एक चीज़ और भी है कि भारत में सबसे ज़्यादा एक तो लीफ ब्लास्ट होता है और दूसरा होता है गर्दन ब्लास्ट। ये नोड और कॉलर ब्लास्ट भारत में इतना ज़्यादा पाया नहीं जाता है। धान के रोपाई के एक डेढ़ महीने बाद जो लगती है वो होता है अपने पत्ते में, और उसके बाद जो लास्ट ब्लास्ट लगता है वो होता है बालियाँ निकलने के बाद की अवस्था में। तो मैं आज आपको ऐसे ऐसे दवाओं के बारे में बताऊंगा जो कि ब्लास्ट की जो बीमारी है, जो कि लीफ ब्लास्ट, गर्दन blast, node blast, collar blast, ये चारों को अच्छे से कंट्रोल करें। और वो मार्केट में मैं आपको उसको प्रोडक्ट का नाम भी बताऊंगा, दवा का फार्मूला भी बताऊंगा। आप उस हिसाब से कोई एक दवा को चूज़ कर सकते हैं जो भी आपको सस्ते लगे, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। तो ब्लास्ट के लिए सबसे जो बेस्ट जो दवा होती है, अक्सर जो सस्ते भी होते हैं और ये बहुत सारे हमको मिल भी जाता है, उसमें से जो पहला है ट्राईसाइक्लाजोल पचहत्तर डब्ल्यू पी।
जी हाँ दोस्तों, मैं आज आपको सिर्फ फार्मूला ही नहीं बताऊंगा, मैं आज आपको बताऊंगा कि ट्राईसाइक्लाजोल के नाम से क्या-क्या प्रोडक्ट मार्केट में मिलते हैं। इसके लिए हमने एक डेटाबेस बनाया है। इतने नाम से जो प्रोडक्ट हैं मार्केट में मिलते हैं, हालांकि कुछ का नाम छूटा भी होगा, लेकिन मैंने जितना नाम बताया आपको मार्केट में उपलब्ध हो जाएंगे। इसकी लगभग आपको 120 से लेकर 160 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से आपको देना रहता है। पंप के ही अगर मैं बात करूं तो आपको 12 से लेकर 16 ग्राम प्रति पंप के हिसाब से आपको इसको देना रहता है। दूसरा जो एक पावरफुल दवा होती है वो है टूबोकोनाजोल पच्चीस पॉइंट नौ पचहत्तर ई सी। ये बायर का फोलिक्योर नाम से आती है, के आर का क्योर नाम से आती है, एक्सेल कंपनी का ट्राई ब्लास्ट नाम से आती है, देवी दयाल कंपनी का देवी क्योर नाम से आती है, अंबर कंपनी का डिक्स क्योर नाम से आती है। ब्लास्ट एंड सीड ब्लास्ट के लिए इसका यूज़ होता है। इसके बाद जो तीसरे नंबर पे आती है वो है कासुगामाइसिन थ्री परसेंट एस एल। ये एक एंटीबायोटिक होती है जो कि धानुका कंपनी का कासु बी नाम से आती है, बायोस्टेन का बायोमाइसिन या फिर ओमाइसिन नाम से आती है। ये दोनों नाम से अक्सर हमको मार्केट में मिलते हैं। इसके बाद मैं आपको चौथा और लास्ट बताता हूँ, इसोप्रोथियोनिल। ये 40 परसेंट इसी में आती है, जो कि टाटा कंपनी के फ्यूजी वन, I I L का ब्लास्टर, अतुल का रिजो, अंबर का फेजुकी, इतने में ये आती है। ये जो फंगीसाइड है ये बहुत पुराना है, काफ़ी कारगर होता है। फ्यूजियन का हम लोग काफ़ी समय से यूज़ करते आ रहे हैं, जब मैं छोटा था तब से इसका यूज़ हो रहा है। तो इसमें से ट्राईसाइक्लाजोल, टूबोकोनाजोल और जो फ्यूजियन वाला फार्मूला है ये बेहतरीन है ब्लास्ट के लिए। तो इसमें से आप किसी एक का भी यूज़ करते हैं तो आपको ब्लास्ट से हंड्रेड परसेंट निजात मिलेगी, चाहे वो कोई भी ब्लास्ट हो, लीफ ब्लास्ट हो, गर्दन वाला ब्लास्ट हो। कासुकामाइसिन सिर्फ एक एंटीबायोटिक है। ब्लास्ट के लिए आप सेपरेट इसका यूज़ ना करें, इसको किसी के साथ मिला दें। ये तीनों में से किसी एक का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कासुकामाइसिन का सेपरेट भी यूज़ करते हैं फिर भी ब्लास्ट कंट्रोल होगा, लेकिन उससे बेटर है ये तीनों में से किसी एक। इसके साथ साथ मार्केट में और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप से मिलते हैं जो काफ़ी महंगे होते हैं, तो उन सब में आप चक्कर मत पड़े। ब्लास्ट एक छोटी बीमारी है, अगर हम समय पे कंट्रोल करें तो, वरना तो काफ़ी भयानक बीमारी है। तो इस तरीके से हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। इससे संबंधित कुछ भी आपके सवाल था सुझाव तो प्लीज़ आप नीचे में कमेंट कर देगा, और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।